नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है। सूर्य के मेष राशि में आने का एक निगेटिव इंपैक्ट भी है। सूर्य मेष में आकर के तुला राशि को अपने से सातवीं राशि को नीच दृष्टि से देख रहे हैं। ग्रहों की दृष्टियों का असर ग्रहों की उपस्थिति से कहीं ज्यादा होता है, ये हर ज्योतिष का विद्य, हर ज्योतिष का विज्ञ जानता है। तो सूर्य का तुला राशि में आना किसी न किसी रूप में कुछ न कुछ नुकसानदायक भी रहेगा। अब अगर सूर्य से कुछ नुकसान हो, मतलब आत्मा ही नुकसान करने के लिए सोच ले, तो फिर कौन बचाएगा? मैं बचाऊंगा ना, आपका एस्ट्रो फ्रेंड। आज मैं आपको एक ऐसा प्रयोग बताने जा रहा हूं जो सूर्य की नीच दृष्टि, जो कि 14 मई 2020 तक रहेगी, तेरह मई, 13 अप्रैल 2020 से 14 मई 2020 तक सूर्य मेष में रहते हुए जो नीच दृष्टि से निगेटिव इंपैक्ट डालेंगे, वह प्रत्येक राशि वाले कैसे एक छोटे से उपाय के द्वारा निगेटिव इंपैक्ट को दूर कर सकते हैं, आइए अब हम उस पर चर्चा कर लेते हैं। मित्रों, सूर्य अग्नि है, सूर्य अग्नि का कारक है, सूर्य औषधि का कारक है, सूर्य आत्मा का कारक है, सूर्य पंचम भाव का कारक है, सूर्य आपकी कुशाग्रता, मेधा और बुद्धि का भी कारक बनता है। सूर्य कहीं ना कहीं आपके संतान विषय को भी लेकर के चलता है, क्योंकि पंचम भाव संतान का भी होता है। तो इन सारे क्षेत्रों से संबंधित सूर्य की नीच दृष्टि का निगेटिव इंपैक्ट ना पड़े, निगेटिव प्रभाव ना पड़े, इसके लिए एक छोटा सा प्रयोग आप जरूर कर लीजिएगा। और ये प्रयोग लगातार करिएगा, मतलब शुरू कर दीजिए आज से ही। 13 तारीख रात में सूर्य मेष में प्रवेश करेंगे, 13 अप्रैल रात, 14 मई तक यहीं रहेंगे। प्रयोग क्या करना है, प्रयोग जानना बहुत अनिवार्य है और प्रयोग को करना भी बहुत अनिवार्य है। एक तांबे का कोई पात्र ले लीजिए, हर घर में होगा, लोटा, चम्मच, छोटे सी गिलास, कटोरी, दिया, तांबे का दिया भी होता है, तांबा, कॉपर, तांबा माने कॉपर, तांबे में मंगल और सूर्य दोनों का संबंध माना जाता है। तो तांबे का, कॉपर का एक कोई पात्र ले लीजिए, उसमें 7 बूंद देशी घी टपका दीजिए, 7 ड्रॉप्स ऑफ देशी घी। इसके बाद थोड़ा सा केसर डाल दीजिए। अब केसर का सूर्य का क्या संबंध है? केसर अर्थात बृहस्पति और सूर्य अर्थात पंचम भाव। सूर्य की राशि सिंह से बृहस्पति की राशि पंचम पड़ती है, पंचम से पंचम, भावात भाव फलम का सिद्धांत। तो घी में 7 बूंद देसी घी कटोरी में रखिए, तांबे पर रखिए, तांबे की कटोरी में रखिए और उस पर थोड़ा सा केसर डाल दीजिए और अपने रिंग फिंगर से, सूर्य की अंगुली से, इससे सूर्य की अंगुली से देर तक केसर को उसी कटोरी के अंदर, तांबे के गिलास में, कहीं पर भी, जहां भी तांबे के, तांबे में ही रखना है। नहीं है तांबा तो स्टील ले लीजिएगा, फिर कोई बात नहीं है, स्टील ले सकते हैं। रिंग फिंगर से देर तक रगड़िए, खूब देर तक। सात बूंद देसी घी में केसर डालिए, केसर की मात्रा का कोई बंधन नहीं है। और रिंग फिंगर से खूब देर तक उसको रगड़िए, खूब देर तक, एकदम रगड़ते रगड़ते, मतलब दस पंद्रह बीस मिनट, एकदम से केसर उसी में घी में मिक्स हो जाए। फिर भी थोड़ा बहुत रेशा बचता है तो उससे परेशान मत होइएगा। इसके बाद इस सामग्री को किसी ऐसे बर्तन में रख लीजिए जहां से फिर पूरे महीने तक आप टीका लगाइएगा। हल्का सा छूना है, टीका लगाना है, दिखाई नहीं देगा, माथे पर लगा लीजिएगा। नहाने के बाद ही करना है, नहाने के पहले नहीं करना है कि नहाने से पहले कर लिया। नहाने के बाद रोज इसी से हल्का सा तिलक लगा लीजिएगा। सुबह सूर्योदय से लेकर के शाम सूर्यास्त के बीच में जब भी नहाते हो आप, कोई बंधन नहीं है। वैसे भी कोरोना का इस समय आतंक चल ही रहा है तो हर कोई घर में ही पैक है, तो कभी भी जब भी नहाएं आप, बस नहाने के बाद वो जो बनाया है आपने तांबे में घी और केसर रगड़ करके उसको रख लेना है और उसी से माथे पर टीका लगाना है। यह प्रयोग बच्चा, बूढ़ा, जवान हर कोई कर सकता है। सूर्य की दृष्टि जो तुला पर नीच की है, उस निगेटिव इंपैक्ट को कम करने के लिए इससे अच्छा कोई उपाय संभवतः आपको नहीं मिलेगा। प्यार बनाए रखिएगा और 15 अप्रैल तक इक्यावन सौ में तीन कुंडली का जो विशेष छूट चल रहा है उसका लाभ जरूर ले लीजिएगा। समय बहुत कम है, इस लाभ को लेने के लिए हमारे दिए गए नंबर्स पर आप कॉल या व्हाट्सएप जरूर करिएगा। Thank you so much. नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।